वाली के लिए तो यह मेकप है आप सब्सक्राइब करके साथ में लगे बैल आइकन को प्रेश कर लेना था के इसी तरीकी की नियू नियू वीडियो की अपडेट आप लोगों से मिस ना हो तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं वीट्यू ब्लेंडर को मैंने पहले से गी सब्सक्राइब करेंगे तो आइब के लिए तो अब आप लोग अप्रोड की होई है अगर आप नहीं देखिया तो इस तरीके बना लिया है और अभी मैं जाने वाली हूं गाउं तो गाउं पे जाके वीडियो ज़रूर शेयर करूंगे और जो भी मेरे कस्टमर्स हैं वह आप लोग आ सकते हो क्योंकि मैं गाउंगे 24 तरीको तो इस तरीके से आपको मिक्स कर लेना है इस पहले ब्रस से करें परेंट में आपको कभी भी बहुत ज़्यादा प्रोड़क्ट अप्लाई नहीं करना है तो इस तरीके सामने अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम लोग लाइन इस पर कंसीलर तो इसको हम लोग इस तरीके से कि आइब्रो के जश्ट नीचे नीचे अप्लाई कर देंगे देन उपर उपर अप्लाई कर देंगे है कि ओके और बिल्कुल बराबर मिले जाते वे दूसरी आइच पे ऐसे ही अप्लाई कर देंगे इससे जो आपकी आइब्रो होती है बहुत अच्छे से दिखती है पुरी प्रोफेशनल की तरह तो इस तरीके से पुरा आइब्रो के उपर नीचे हमने अप्लाई कर दिया है कंसीलर अब इसको ब्लैंड करेंगे ब्यूटी ब्लेंडर से एक्स्ट्रा प्रोड़क्ट हम लोग यहां पर लगा देंगे क्योंकि हमको आई मेकप करना है भी और गीला ब्यूटी ब्लैंडर लेंगे अच्छे से ब्लैंड करेंगे जैसे मैं कर गी हूं विल्कुल ऐसे ही आपको भी ब्लैंड करना है कभी भी ब्लैंड करें तुरंद के तुरंद आपको वेकप स्टार्ट नहीं करना है आपको इसको सेट करना बहुत ज़रूरी है जो अपने कॉंसीलर लगाया है उसको सेट किये भी ना पाई मेकप स्टार्ट नहीं करना हुआ तो यह अच्छे से प्लाई कर लिया है और अच्छे से ब्लैंड कर लिया है अब लोग आई मेकप स्टार्ट करें पहले हम लोग अपना कॉंपेक पाउडर लेंगे एंड इससे आई कंसीलर को सेट कर लेंगे अब हम लोग करें हैं होली के लिए मेकप तो आई मेकप भी कापी कलरफूल होगा तो कलरफूल आई हम्हां ब्हें लोग लिए लिए आई मेकप के लिए आई शेड़ प्रस सबसे पहले मैं यहां पे गूर्डडन के लोग आई सेटों ले रही हूं एक अपने इस तरीके से आप्लाई करूंगे आउटर कौनर से पूरा इनर कौनर तक दोनों आइस पर साथ साथ करते जारी हूँ कि विल्कुल लाइट कलर समझ में नहीं आ रहा है लोग लेंगे डार कलर वाइन कलर और इस तरीके से हमने पहले कलर अप्लाई किया था जट उसके नीचे ही इस तरीके से अप्लाई करेंगे इनर कॉनर से आउटर कॉनर तक पर आपर कि अप्लाई करने पार जो डार्क कलर हमने अभी अप्लाई कि है वही डार्क कलर अलो वाटर लाइन पर अपने अप्लाई करने कि इसके बाद में दूबाला से लेंगे कंसीलर का तो कंसीलर है इसको तो हम लोग सारीके से इस इसी वाली ब्रस इसको लेना है कंसीलर को इसको पर लेंगे दैन कट कूप बनाएंगे अगर नहीं समझ में आ रहा है कि आपको कहां से कट क्री लेनी है तो आपको यहां पर कंसील अप्लाई करना है तो यह उपर लग जाएगा जहां तक आपकी कट क्रीश बननी चाहिए अब उसी डाइड लाइन के अपवाड़ी कि इस तरीके से पुरा कट क्रीश रेडी करना है तो इस तरीके से पुरा अप्लाई कर लिया है अब से इसी तरीके से दूसरी साइड भी कट क्रीश बनाने हैं तो जैसे हमने इधर अपना पता किया कि कैसे कट क्रीश बनेगी से मुझी तरीके यहां पर आई लीट के उपर जैस्ट रखेंगे इधर उपर इस तरीके से आईज को खोल देंगे तो उपर लग गया और हमको पता चल गया कि हमको कहां तक अपनी कट क्रीश बनाने हैं अपने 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 लगाना है तो अपने अपने लगाना है तो तो इस तरीके से कट क्रीश हमने बना लिया है अब आपको करना क्या है एक्ट्रा कंसेलर को अपने आई लेसेज पर लगा दो तो यह आपको फैक आई लेसेज का काम करेंगी बार में जबी सुख जाएगा और आप आई लेसेज अप्लाई करोगे तो आपकी और इसनल आई लेसेजी घनी दिखेंगी कि अब अगयर इसको कॉंपेक पॉड़र से टैट कर देंगे नहीं तो आपका मेक अप है वह अच्छे ते नहीं आ पाएं तो कॉंपेक पॉड़र में ब्रस मिलिया बशी तरीके से जड़ा-ज़़ा का इसके ऊपर लगा देना है तो कि अब आपके एक्ट्राइब ब्रस के और यह एक अपर ले रहे हैं तो वाइन कलर्वा ने लिया था वह हमने आपे पिक किया है और यहां बेस तरीके से अप्लाइब कर दो कभी भी आइट कलर अप्लाइब करते टाइंप जबकि कट्रीच की सेफ है उसके वहां तक कर अपर को नहीं ले जाने उसके बाद हम यह ले रहे हैं ग्रीन कलर प्रवार कि उसके बाद हम यह पर ले रहे हैं पिंक कलर कि उसके बाद हम यह पर लेंगे और इंज कलर कि इसी तरीके से सारे कलर अप्लाई करने हैं डार्ट राउन कलर लेकर अगें आउट्र पर इस तरीके से अप्लाई कर देंगे अब से इसी तरीके से दूसरे आइस पर भी वाइन कलर लिया है कि उसके बाद में लिया है ग्रीन कलर कि उसके बाद में लेंगे पिंक कलर कि उसके बार लेंगे ओरेंज का रहा है कि अगें नीचे भी हम लोग स्वें प्रॉसेस करेंगे गिरीन कालर पिन कालर एंड ओरेंज कालर ग्रीन कालर पिन कालर ओरेंज कालर इसके बास टाच देदेने हलका हलका तो इस तरीके से फुरा कलार प्लाई कर लिया आनने इसके बाद हमनों अप्ला ग्लीटर अप्लाई करेंगे तो मैं यलो का ग्लीटर लेनी हूं इस तरीके से और इस तरीके से उपर जड़ा जड़ा सा इसके उपर अप्लाई कर देंगे आप अब जादा नहीं लगाना है हलका हलका सा अब पूरा ग्लीटरी आई मेकप भी बता दूंदी में बटा भी बहुत जादा नहीं लगाना है इसके बाद हमको लेना हाइड़ाइटर तो हाइलाइटर को हम लोग यहां पर अप्लाई करेंगे इससे आपका जो आई मेकप होता है वह काफी प्यारा लगता है आप इस तरीके से अल्मोंश आई में तो हमारा कंप्लीट होने वाला है अभी जो कटकीज लिख रही है वह अच्छे से सो नहीं हो पार है उसके लिए क्या करेंगे तो सू हो रही है ठीक है बट आपको कुछ एक्स्ट्रा करना है तो आप कर्षक करना है तो आप कर दोगे आपको आप खाले कर दो यहां जब दो दोगा खता है तो खोलना को अच्छे से अि पतला कर लेना लगाए च्छी से पटला कर ले गए तोर बीज़िक गई लेनन ये जो आपकी कट पीज वाली आया पर भाशे बीयाइन ती बस उसी पे बिल्कुल पतला पतला इस तरीके से अप्लाए कर देना है तो आपकी जो कटक्रीच है वो भी अच्छे से सो होगी तो थोड़ा सा और एक्स्ट्रा लुक को देनेगे हैं इसको को कंसीलर को ले लेंगे लेंगे देंज आपकी कटक्रीच है इसको कुछ इस तरीके से लुक दे देंगे दोनों आइज पे होगी के देने हैं आपकी कर देंगे जोिक कर देंगे हैं इसको कर देंगे हैं जोगना है कि इस पर लुक होता है मेकप कर बहुत ज़ादा लगता है अब या तो मेरा आइब्रो जो है वह थोड़ा था करते वक्त कम हो गया था तो मैंने इसको दुबारा से अधिया है तो अब हम लोग अपना मेकप स्टार्ट करेंगे इसलिए पहले आप लोग आई मेकप कर लो क्योंकि आई मेकप करते टाइम बहुत सारे प्रोड़क्त हमारी फेस पर गिरते हैं जिससे मेकप बेज होता है वो खराब हो जाता है इसके लिए हम लोग पहले आई मेकप करेंगे इसमें हमारा मेकप बेज जो है वो खराब नहीं होगा और दोगा भी कि आप उसको इजली साफ कर शकते हो तो यह मैंने लिए मस्करा और अभी देखिए हमारे आई लेसेज पर काफी जादा प्रोड़क्त गिरते उसके वज़े से आपको आई लेसेज का लुक देख रहा होगा काफी अच्छा दिख रहा होगा और काफी घना दिखा सकते हो अगर आपको आपको अर्टिफीशियल लगाने का मन नहीं है तो आप क्या करोगे इसी तरीके से कंसीरर लगा कि उसको कॉंपेक पाड़ नहीं रिखती है और मस्करा लगाना ज़रूरी है तब ही आपका आई मेकप का जो लुक है वह अच्छे से आएगा लो वर्टर लाइन पर इस तरीके से मस्करा अपलाई कर सकते हो कि अब लोग आई लाइन लगाएंगे आई लाइन पर विंग्स लंबी रखनी है छोटी रखनी है वह आपकी चोईच है पहले पहले बताया था कि इस तरीके सेकर आपके आँखों में चला जाए आई लाइन तो उसको कैसे रिमूब करेंगे अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो जाके चेक आउट कर लीचेगा तो कभी भी आपको अपना मेकप कम्प्लीट करने है उसके बाद ही आपको अपना बेस मेकप रेड़ी करने है। क्योंकि आई मेकप कम्प्लीट होने बाद जो भी प्रोड़क्ट आपके फेस पर गिरने वाले होंगे वह पहले ही गिर जाएंगे एंड आपका बेस मेकप जो है वह रेडी मतलब खराम नहीं होगा अब अब बाद आप इस तरी के आपके आई में गया हूँ लाइन आप अच्छे से इजली हटा सकते हो कि अब आप कर दो दो और लाइनर का है प्रती है जो बाड़ेड़े सब्सक्राइब लेक्ते हैं इस ते इसन्साइब दिखते हैं कि और लोटर लाइं की जबने तरीका ने लगाने का जो इजी तरीका होता है वह एक नहीं देखा तो प्लीज आके चेक कर लिजेगा इसका में आपको काला काले करने में वाइट कर रहा यह वाइट काल वह आपकी चोड़ तक के बाई दिखेंगी ऐदंड ब्लैक कााल से जो आपी covering एडिएगी और ल्डी एक वाइद काजल अपितर लग्धर किसी एगा कि उसके बद मैं आप एक काजल अप्लाई करगी हूं कि ज्यादा तो आज थोड़ा डिफरेंट करते हैं एंड बोली के लिए मेकप बता रही हूं तो थोड़ा था ब्लैक आइस के ताथ ज्यादा अच्छा लगीगा कि यह काजला लैक में का बहुत अच्छा बाटरप्रूफ है और आपका बाटरपूफ काजल नहीं गया तो उसके उसको कैसे बाटरपूफ बनाएंगे उसके लिए बहुत सारी वीडियो अप्लोड की हुई है करने के लिए वर्धक प्रोडाक करने के लिए उनको आप रिमूव कर लोगे लोगे डमी सब्सक्राइब पाउडर को ले लेंगे जो भी एक्स्टा फॉड़क्ट अपके फेस पी किरह है वह आप एसली आसे प्लाइब कर सकते हो तो आपकेप मेकप के लिए ज़्यादा सा फांडेशन लोंगी प्राइमर बेने पहले अप्लाई कर लिए इस तरीके से बिल्कुल ज्यादा नहीं अप्लाई करना है नहीं तो आपका मेकप बेज जो है वह बहुत केकी केकी सा हो जाएगा अब गेला व्यूटी ब्लैंडर लेंगे इसको ब्लैंड करते टेम कभी आपको रव नहीं करना है इस तरीके से थब थप आके भी ब्लैंडिंग करना है इससे आपका जो बेस होगा हो बहुत अच्छे के बनेगा कोंटोर करनी के लिए अलग से वीडियो अप्लोड हुई है कंसीलर कैसे अप्लाई करना चाहिए सारी चीज़े तो अगर आपने नहीं देखिए तो प्लीज चेक कर देजिए मेरे सेट पर जालाता मेकप की जड़त नहीं है मैं फांडेशन अप्लाई करती हूं तो ही मेरा मेक प्रोड़क्ट नहीं लगाना चाहिए हां लेकिन अगर आपके स्कीन पे बहुत ज़्यादा पिंग्वेंट है बबलम्स है तो आपको लगाना पड़ेगा लेकिन उसका भी तरीका होता है तो सारी चीज़े डिजेल में बताई हुई है तो देख लीजेगा वीडियो जाके होगी कि आप हुआ हुआ है कि हो जो कि हम आपको मेकप फिक्स जरूर अपने वियां तरह देए कि आपका जुए सब्सक्राइब करें लिए दो मिनिट छोड़ना है उसके ब्लेंडर से इस तरी किसे कर देना इसे क्या होगा कि बहुत अच्छे से जो अपका प्रोड़क्ट आपके और आपके बहुत मेकप किया हो पार जाता है इस ट्रीक अपको कम कर शक्ते हैं कि अब कुझा भी अपके करना ओप्सनल है वेसे फ्लब्लम का प्रॉब्लम है तो मैं अपने अंडर आइक के नीचे कंसीलर अप्लाई करूंगी और नहीं है इसके लिए आपको बहुत कम लगाना है इसलिए अगर आप साधी पार्टी के लिए कर रहे हूं मेकप तब तो आपको लगाना ही लगाना है कंसीलर करने में दिक्कत होती है आइस के नीचे तो आप इस तरह से स्कीन को खीच लोगी उसी दाराम से आप ब्लेंड कर सकते हैं अब अगर आपकी स्कीन बहुत राइ है तो आप लिक्विट ब्लस का यूज कर रहे हूं इसको भी हम लोग ब्यूटी ब्लेंड से ही मिक्स कर देंगे आप अब पूसरों कि अगरेंगे अब आप है कि अब आप है कि आप है इसको लोग इस तरही करते लेंगे नोज पर अप्लाई करेंगे इस तरही करें नोज बॉन पर दैन चिक बॉन्स पर अपर लिट्स पर करेंगे करेंगे वह करेंगे कर देख लेदेगे इसका अब मेक अप्सक्र को एक अधू दो तकने और यहां से पिक्सिंग और रोगे अगर आपकी लाइनर वाटर पूप नहीं है तो वह निकल सकता है ऐसा इस बार्म फेडरेट प्राइट बहुत डार्क पैना हुआ है तो आप अफ२ा लाइट लिप्स्टिक लगाओं गेशिए लाइट पैना हुआ तो डार्क लगाओं गेशिए कि पर भी प्रॉपर वीडियो जा रखिया है कि अब अब आप अब अब आप आप अब आप अब इस तर्टिंग नापको यह भी लग रहा है तो भी चलेगा कि थोड़ी देर के बाद उसकी इनने अपने आप अब जाता है और बहुत अच्छा लोगा जाता है अब साथ यह सुद्र हो तो अपनी बिन्दी लगा लीजिए गर तुर्टि मेकप ते साथ अच्छी लगती है तो यह से भी आजकल तो बिन्दी का ट्रेंड है तो आप लगा सकते हो उसके अपना हेरस्टाइल कम्प्लीट कीजिए और आपका भोली के लिए जो मेकप है वह कम्प्लीट हो जाएगा कुर्टी में डालते हो तो कोशिश कीजिए कि आप खुले बालों का है इस तरीके से कुछ और यह जलूर निका देगा वह आपके फेस को फ्रेम देने में काफी अच्छा हेल्प करता है कि अगर आप में नहीं देखिए तो प्रीज जाके चेक कर लिजेगा तो कैसा लगदा है आज का यह मेकप लुक तो इस तरीके साथ मेकप कर सकते हो अगर आपने में गोली के लिए मेकप कुछ अलग साथ भूल रहे हो बिल्कुल से लुक में और आई मेकप के साथ तो यह कासा लग रहा है कावर्ट में जरू बताएगा यह फाइनल लुक इसके तरह अपनी एरिंग्स ज्वैल्री जूभी आपको डालनी है और डाल दीजेगा वीडियो पतना दाएगे तो लाइक सेट कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा इस तरीकी पहुर भी हैल्फूल इजी टिप्स के साथ मेकप टूटरियल वीड़ पालना काम के साथ है एको ऐता है तरीकी लाखे हमानी हमानी है झाल